हेलो, कैसे हैं आप सभी? नमस्कार, मैं Lali Verma Magnet Brains Hindi medium में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ, दिल से स्वागत करती हूँ, हार्दिक स्वागत करती हूँ। अब आप सोच रहे होंगे आज मैडम बड़ी खुश नजर आ रही है। हाँ, यूं तो मैं हमेशा ही खुश रहती हूँ, लेकिन आज बहुत ज्यादा स्वागत कर रही हूँ। आप पता है क्यों? क्योंकि आज मैं लेकर आई हूँ आपकी पाठ्य पुस्तक Kislay भाग 2 का अंतिम पाठ और अंतिम वीडियो। जी हाँ, पाठ्य पुस्तक Kislay का पाठ 22, नाम है समय का महत्व, और इस वीडियो में हम करेंगे समय के महत्व के वस्तुनिष्ठ प्रश्न, बहुविकल्पीय प्रश्न, जो कि कक्षा 7वीं के लिए आपका अंतिम वीडियो रहेगा, 7वीं के लिए। बाकी 8वीं के फिर शुरू हो जाएंगे। इसमें आपको बहुत ध्यान से सुनना होगा। मैं चाहूंगी आप ज्यादा से ज्यादा कमेंट करें, मुझे बताएं कमेंट सेक्शन में कि शुरू से लेकर आप तक, अब तक 1 से लेके 22 तक आपको सभी पाठ पढ़कर कैसा लगा, किस तरह से आपने महसूस किया और कौन-कौन सी बातें हैं जो आप हमेशा याद रखेंगे। प्यारे बच्चों, Magnet Brains के माध्यम से हम सभी यहां पर जुड़े हुए हैं। हजारों किलोमीटर की दूरी पर भी हमें ऐसा नहीं लगता है कि हम बहुत दूर हैं। Magnet Brains जो आपको 7वीं से 12वीं तक की online school education 100% free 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 provide कर रहा है, इसलिए आपको चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। बने रहो हमारे साथ, वीडियोस देखो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो और अधिक से अधिक शेयर। बच्चों, ये जो वीडियो है इसमें हम देखने वाले हैं समय का महत्व के Multiple Choice Questions। तो देखती हूं कि किसने समय का महत्व वाला पहला वीडियो ध्यान से देखा है, किसने समय का महत्व वाला दूसरा वीडियो अर्थात प्रश्नोत्तर वाला वीडियो बहुत ध्यान से देखा है। क्यों? क्योंकि जिन्होंने वो दोनों वीडियोस बहुत ध्यान से देखे हैं वे ही स्टूडेंट्स या वही बच्चे इन प्रश्नों के उत्तर चुटकियों में दे सकते हैं। बिल्कुल सही सुना है आपने। तो अब समय शुरू होता है आपका और पहला प्रश्न ये रहा, धन को पुनः कैसे प्राप्त किया जा सकता है? जो धन है उसको पुनः कैसे प्राप्त किया जा सकता है? हमने कविता में पढ़ा था धन को, स्वास्थ्य को, पढ़ाई को फिर से कैसे प्राप्त किया जा सकता है। तो धन को पुनः कैसे प्राप्त किया जा सकता है? पहला दिया है कमाई से, दूसरा दिया है पैसे से, पैसे दो पैसे लो, ऐसा। तीसरा दिया है खर्च से, बहुत ज्यादा खर्च करो धन अपने आप आएगा। नहीं। चौथा दिया है बचत से, हाँ ये थोड़ा लग रहा है हमारा। तो अब मुझे बताइए कि धन को पुनः, पुनः का अर्थ समझते हैं आप? पुनः का अर्थ होता है दोबारा या फिर से, ठीक है। तो धन को पुनः कैसे प्राप्त किया जा सकता है? कमाई से, पैसे से, खर्च से या बचत से। धन, जो धन है वो कैसे आएगा? फिर से बचत से आएगा क्या? बचत, बचत का अर्थ क्या है? कोई कहता है बचत, कोई कहता है अरे कंजूस। अच्छा हाँ, एक अच्छा प्रश्न आया है मेरे मस्तिष्क में कि बचत और कंजूसी में <laughs> अंतर बताओ आप, कि बचत और कंजूसी में क्या अंतर है। कुछ लोग कहते हैं अरे भैया वो तो बहुत कंजूस है। कंजूस शब्द सुना है ना सबने, सुना ही होगा। तो कंजूसी का अर्थ क्या होता है कि जो कंजूसी का अर्थ समझ लेते हैं, बाकी बचत, कि जो भी हमारी आवश्यकता है, जो भी हमारी आवश्यकता के सामान है, वस्तुएं हैं, धन है हमारे पास, फिर भी हम कुड़ कुड़ कर जी रहे हैं कि काश हम ऐसा कर लेते, काश हम अच्छे से अच्छा खासा भोजन खा लेते, अच्छे से कपड़े पहन लेते, लेकिन पैसे हैं नहीं, नहीं हम पैसे खर्च नहीं कर सकते, पैसे तो हम बचा कर रखेंगे। तो ये कंजूसी हुई कि ना हम सही से खा रहे हैं, ना हम सही से पहन ओढ़ रहे हैं, ना हम जमाने के हिसाब से अपने आप को चला पा रहे हैं। पैसा है लेकिन फिर भी हम खर्च नहीं करना चाहते, तो कंजूसी है। लेकिन बचत क्या है? बचत है फिजूल खर्ची ना करना, उल खर्च ना होना। ठीक है, हमारे पास धन दौलत है, हम चाहे तो बहुत खर्च कर सकते हैं, बहुत बहुत ऐशो आराम का जीवन जी सकते हैं, लेकिन हमारे पास सब कुछ है, हम फिजूल खर्ची क्यों करें? जब हमारे पास अच्छा घर है, ईश्वर की कृपा से अच्छा खासा खा रहे हैं, पहन रहे हैं, ओढ़ रहे हैं, तो हम हम दिखावटी प्रवृत्ति को क्यों अपनाएं कि उसने आज ये लिया है तो हमें भी वही चाहिए। हमारे पास गाड़ी है लेकिन नहीं, अब हमें बड़ी गाड़ी चाहिए क्योंकि लोगों के पास बड़ी गाड़ी है। नो, ये होती है बचत। जब हम सोच समझकर आवश्यकता अनुसार धन को खर्च करते हैं उसको बचत कहते हैं। और पैसा होते हुए भी हम बड़े कुड़ कुड़ कर जीते हैं, ना खाते हैं ढंग से, ना पीते हैं ढंग से, ना पहनते हैं, ना ओढ़ते हैं, उसको कंजूसी कहते हैं। तो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, कंजूसी मत करना, बचत करना लेकिन कंजूसी मत करना, ठीक है। अब धन को पुनः कैसे प्राप्त किया जा सकता है? कमाई से, पैसे से, खर्च से या बचत से।
तो धन को प्राप्त किया जा सकता है कमाई से। बहुत सही जवाब, जिन्होंने पहले का आंसर ए लिखा है, बहुत बढ़िया। आज तो मुझे ना आप लोगों पर बहुत प्यार आ रहा है, क्योंकि ये है अपनी सातवीं कक्षा के अंतिम पाठ का अंतिम वीडियो। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, क्या है जो कभी वापस प्राप्त नहीं किया जा सकता? समय बड़ा अनमोल है, व्यर्थ इसे ना खोना, नहीं तो पड़ेगा रोना। समझ में आया? तो क्या है जो कभी वापस प्राप्त नहीं किया जा सकता? पहला विकल्प आया है धन। तो धन का तो हमने अभी देख लिया कि धन तो कमाई से फिर से प्राप्त किया जा सकता है। दूसरा विकल्प है संपत्ति। संपत्ति क्या होती है? धन, दौलत, संपत्ति, वस्तुएं, भौतिक वस्तुएं, ठीक है, ये सारी सुख सुविधा, आराम की वस्तुएं। तो क्या उन्हें हम वापस नहीं पा सकते? पा सकते हैं। तीसरा है समय और चौथा है सामान। हम्म, तो क्या है जो कभी वापस प्राप्त नहीं किया जा सकता? और आंसर आप दे चुके हैं समय। समय कभी भी वापस प्राप्त नहीं किया जा सकता। धन, संपत्ति और सामान, ये सारी चीजें हम पुनः प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है, कमाई से, अच्छे से सदुपयोग करके, लेकिन समय को हम कभी भी वापस नहीं प्राप्त कर सकते। अगला, मंजिल उन्हीं को मिलती है जिन्होंने खाली स्थान के महत्व को समझा। मंजिल किन को मिलती है? यूँ ही नहीं मिलती राही को मंजिल, कुछ जुनून सा दिल में जगाना होता है। पूछा चिड़ियों से कैसे बना आशियाना, बोली भरनी पड़ती है उड़ान, तिनका तिनका जुटाना होता है। ठीक है, अब आसमान में जो पक्षी या पंछी उड़ते हैं वो किस आधार पर उड़ते हैं, क्यों उड़ते हैं, और शाम होते ही वो क्यों लौट आते हैं? क्या उनको फोन आ जाता है, मम्मा जल्दी घर आइए मुझे भूख लगी है? नो। फिर वे कैसे घर आ जाते हैं? क्योंकि बच्चे प्रत्याशा में होंगे, नीड़ों से झांक रहे होंगे। बच्चन जी की एक बहुत ही प्रसिद्ध कविता है, आ, दिन जल्दी जल्दी ढलता है, समय का पहिया चलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। समय किसी के लिए नहीं रुकता और जिसने समय की कीमत पहचानी मंजिल उनकी हुई। तो मंजिल उन्हीं को मिलती है जिन्होंने संपत्ति, समय और धन या सामान, तो समय की कीमत को जिसने जाना मंजिल उसकी मिली। ठीक है, हाँ, अब है हाथ मल मल कर कौन पछताता है? कहते हैं ना हाथ मलना। अब हाथ मलने का अर्थ बता दो मुझे भैया। ये खुद सर्दी लग रही है भैया, हाँ गर्मी ऐसे नहीं, गर्म गर्मी करते हैं ऐसे गर्माहट, सर्दी लग रही। लेकिन इसका मतलब सर्दी में इस तरह से करना, हाथ मलना नहीं होता। मुहावरा आपने सुना होगा, हाथ मलते रह जाना मतलब पछताना, मतलब अब पछताए होत का जब चिड़िया चुक गई खेत। तो हाथ मल मल कर कौन पछताता है? पहला दिया है जिसने समय को समय को गंवाया है, दूसरा जिसने समय का मोल समझा है, तीसरा जो निर्धन हो गया है, या फिर जो अमीर हो गया है। हाथ मल मल कर कौन पछताएगा? क्या जो निर्धन हो गया है वो पछताएगा? बताओ। समय कैसा है? चलता रहता है, कभी नहीं रुकता। हमने देखा है कि टिक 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 घड़ी हमेशा चलती है, सेल बैटरी कभी चली भी जाए तो ऐसा तो है नहीं कि समय रुक गया। देखो जरा, अपनी बैटरी खत्म होने पर, मतलब घड़ी की बैटरी खत्म होने पर कभी ये मत सोचना कि समय हमारी मुट्ठी में, हमारे हाथ में है। बेटा समय तुम्हारे हाथ में नहीं है, तुम समय के हाथ में हो। मतलब हम समय के हाथ में है। समय के मोल को हम समझेंगे, समय हमारा मोल या हमें मूल्यवान बनाएगा। तो हाथ मल मल कर कौन पछताता है? जिसने समय को गंवा दिया है, उसके हाथ में सिर्फ पछतावा ही लगता है और कुछ भी नहीं रहता। अगला है सबसे अनमोल रत्न। अच्छा प्रश्न है। समय, संपत्ति, धन दौलत, हीरे मोती, जवाहरात, पुखराज, मूंगा, मोती, रत्न, ये सब, तो ये सब रत्न हैं। सबसे महत्वपूर्ण क्या है? हीरा। चलो एक और विकल्प दे दूं, हीरा, मोती, मूंगा, और क्या क्या होते हैं भाई, पुखराज, और भी बहुत सारे रत्न होते हैं, कई रत्न होते हैं। तो सबसे महंगा अनमोल रत्न क्या है? और इसी में दिया है समय। तो सबसे महंगा क्या है? तो हम कहेंगे भाई माणिक और बहुत सारे अन अनगिनत रत्न, तो वो सबसे महंगे। अब तीन शिष्यों को गुरुजी ने भेजा कि सबसे कीमती चीज लेकर आओ। अब सब लोग ढूंढ रहे, बाजार गए, बाजार में ढूंढ रहे सबसे महंगा क्या है, सबसे महंगा क्या है, सबसे महंगा क्या है, हीरे मोती मूंगा पुखराज सब कुछ ढूंढ रहे। और गुरुजी ने कहा था कि मैं तुम लोगों को एक पहर का समय दे रहा हूं, इस पहर में आपको ढूंढ कर लाना है। लेकिन तीन में से एक विद्यार्थी आ गया उसी पहर में लौटकर, बाकी के दो ढूंढते रहे। कोई कहता ये नहीं नहीं इससे भी महंगा कुछ होता है, फिर वो वहां गए। दूसरा पहर बीत गया, तीसरा पहर बीत गया और कुछ रत्न हाथ में लेकर आए। गुरुजी गुरुजी हम ले आए सबसे महंगा। और एक जो आ गया था पहले ही पहर में, उसके हाथ खाली थे, वो कुछ लेकर नहीं आया। तो गुरुजी ने कहा कि क्या लेकर आए वत्स? तो उन्होंने कहा कि गुरुजी हम ये रत्न लेकर आए जो मोती पन्ना पुखराज बहुत सारे रत्न लेकर आए, ये सबसे कीमती हैं, इनसे कीमती कुछ नहीं। बोले वत्स तुम क्या लेकर आए, तुम तो बहुत जल्दी आ गए। बोले गुरुजी आपने जो समय दिया था एक पहर का, मैं उसमें लौट कर आ गया हूं और मुझे लगा कि समय व्यर्थ करना बिल्कुल सही बात नहीं है, तो मैं उसी समय पर लौट कर आ गया क्योंकि मुझे और भी कार्य अपने समय पर करने थे, इसलिए मैं उस समय पर आ गया। तो तुम कुछ नहीं लाए? मैं समय के महत्व को समझ कर आया, मतलब मैं समय को लेकर आया। गुरुजी ने उसकी पीठ ठोकी, शाबाश बेटे, तुमने समय की कीमत को जाना, हीरे मोती रत्न ये कोई कीमती नहीं है। इससे पता चलता है कि समय ही सबसे अनमोल रत्न है, समय से अधिक कीमती कुछ नहीं। समय की महत्ता को हमें समझना होगा, एक एक पल का महत्व हमें समझना होगा, समय से प्यार करना होगा हमें, तभी देखिए समय आपसे कैसे प्यार करता है और आपको सबका प्यारा कैसे बना देता है। अगला है, खाली स्थान का पहिया चलता जाए। किसका? पहला गाड़ी का, दूसरा साइकिल का, तीसरा समय का, चौथा रेल का। हम्म, अभी कुछ एक पंक्ति बोली थी मैंने और साथ ही साथ मैंने ये भी कहा था कि बच्चन जी की प्रमुख कविता, और आपने जरूर सुना होगा। तो किसका पहिया, हमने एक पहिया बनाया था फर्स्ट वीडियो में, जिसने पाठ की हमने व्याख्या की है, कविता जिसमें पढ़ी थी, उसमें हमने एक पहिया भी बनाया था, ठीक है। और वो पहिया था दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस और चौबीस, ठीक है। ये हमारे चौबीस घंटे जो निरंतरता के साथ घूमता रहता है। तो ये क्या है बेटा? ये है समय का पहिया। तो किसका पहिया चलता रहता है? समय का पहिया चलता जाए, जो कभी ना रुके। गाड़ी का, साइकिल का, भाई गाड़ी का भी खराब हो जाता है, साइकिल भी पंचर हो जाती है, रेल में भी कुछ प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन समय का पहिया कभी नहीं रुकता, कभी भी नहीं रुकता, कभी भी नहीं रुकता। ठीक है, कहते हैं ना, सूर्य अपनी दिशा बदल सकता है, चंद्रमा अपनी चांदनी खो सकता है, लेकिन समय कभी किसी के लिए नहीं रुक सकता। तो समय का पहिया चलता जाए। अगला, समय और खाली स्थान दिया है, किसी का इंतजार नहीं करती। कौन कौन? समय और ट्रेन, धन, संपत्ति और लहरें। हम्म, समय और ट्रेन, धन, संपत्ति या लहरें। तो इसका तो आपने तुरंत उत्तर दे दिया होगा, क्योंकि हमने कई बार निबंध लिखते समय इस पंक्ति का उपयोग किया होगा। समय और लहरें किसी का इंतजार नहीं करती, time and tide wait for none. तो यहां पर आ जाएगा लहरें। हम्म, अब आया है काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परलय होएगी, बहुरी करेगा कब। दोहे, जो दोहा है उसके कवि कौन है? और इसमें मैं एक और प्रश्न पूछती हूं, ये क्या बताया है इसमें, क्या बताया है? जो अभी कवि के हम बाद में बात कर लेंगे, लेकिन मुझे ये बताइए कि ये क्या है। काल, ठीक है, आज, आज, अब, पल, कब, ये सब क्या दर्शा रहे हैं? यहां पर लिखूं क्या? काल, आज, अब, पल और कब, ये सब क्या है मुझे बताइए, ये सब क्या है? जल्दी जल्दी बताओ मुझे, ये सब क्या है? काल, आज, अब, पल, कब, ये सब क्या है? मैं पूछ रही हूं आपसे, फटाफट मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए कि ये किसकी ओर इशारा कर रहे हैं। काल, आज, अब, पल, कब, ये सब किसकी ओर संकेत कर रहे हैं? समय की ओर। क्या बात है मेरे बच्चों, सच में लव you seriously. तो ये कर रहे हैं समय की ओर इशारा।
समय बता रहा है, काल, आज, अब, पल, कब, ये सब समय की ओर इशारा कर रहे हैं। तो काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परलय होएगी बहुरी करेगा कब। समय, नियमित रूप से समय का पालन करते हुए अपने कार्यों को समय पर पूर्ण करें, अन्यथा यदि हमने अपना कार्य कल पर टाला तो समय का कोई भरोसा नहीं है। जो कार्य हम आज का कार्य यदि हम कल पर टाल रहे हैं तो क्या भरोसा उस पल में हम वो कार्य ना कर पाए, कोई ऐसी परिस्थिति आ जाए, सपोज मेहमान ही आ जाए, सपोज लाइट ही चली जाए, फिर हम कैसे अपना कार्य करेंगे। होमवर्क यदि मिला है, आज का होमवर्क आज करना है, ये कभी मत सोचना कि हम कल कर लेंगे या बहाना बना देंगे, ऐसे ऐसे कर लेंगे मोहन की तरह। आपकी बुक में है ना चैप्टर ऐसे ऐसे, तो बहानों से बिल्कुल दूर रहना, ना करने के लाखों बहाने हैं और कार्य करने का सिर्फ एक उद्देश्य कि हमें समय पर अपना सभी कार्य करना है। तो काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परलय होएगी बहुरी करेगा कब। इसलिए हमें समय का महत्व समझते हुए अपने प्रत्येक कार्य को समय पर पूरा करना है। ये दोहा है तुलसीदास जी का, कबीरदास जी का, सूरदास जी का या रैदास जी का? किसका कवि, किसका दोहा है, कौन है इसके कवि? कबीरदास। बहुत बढ़िया बेटा, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अगला है, अशोक चक्र की 24 तीलियां क्या संदेश देती हैं? चलो भाई, अशोक चक्र जब आ ही गया है तो हम इसको बना ही देते हैं। तिरंगा है और अशोक चक्र है, ठीक है, ये हमारा तिरंगा है। इसमें अब तिरंगे में हम देखते हैं सैफरन, व्हाइट और ग्रीन। सबसे पहले हम रख लेते हैं सैफरन, केसरिया। केसरिया हमारा जो रंग है वो त्याग का प्रतीक है हमारे तिरंगे में। केसरिया रंग किसका प्रतीक है बेटा? त्याग का प्रतीक, ठीक है। उसके बाद हमारा आता है सफेद, जो शांति का प्रतीक है, और उसके बाद आता है हरा। हरा रंग किसका प्रतीक है? हरा रंग है हरियाली, खुशहाली, हरियाली, हरियाली और खुशहाली का प्रतीक हरा रंग। तो हरा रंग हमें, हमारे तिरंगे का हरा रंग हमें हरियाली, खुशहाली की ओर इशारा करता है कि हमें मिलजुल कर खुशी के साथ रहना चाहिए। और जो सफेद रंग है वो शांति का प्रतीक है, और उसी सफेद जो रंग है उसमें अशोक चक्र है जिसके बारे में ये प्रश्न आया है। अशोक चक्र की 24 तीलियां, अशोक चक्र में 24 तीलियां हैं, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 और ये 24, तो ये 24 तीलियां हैं। ठीक है, अब अशोक चक्र की जो 24 तीलियां हैं वो क्या बताती हैं? वो बताती हैं कि चौबीसों घंटे हमें निरंतरता के साथ कार्य करना होगा। समझ में आया? यहां पर हमारा राष्ट्रीय ध्वज अशोक चक्र की 24 तीलियां क्या संदेश देती हैं? पहला दिया है समय की निरंतरता, दूसरा दिया है अपनी सुंदरता, तीसरा दिया है समय की स्थिरता या अपनी स्थिरता। तो जो अशोक चक्र की 24 तीलियां हैं वे हमें बताती हैं समय की निरंतरता। कहने का तात्पर्य कि समय चलायमान है, निरंतरता, निरंतर चलता है, चलायमान है, कभी नहीं रुकता। इसलिए हमें सभी अपने जो भी कार्य हैं वो समय के रहते पूरे करना चाहिए। यही हमारा राष्ट्रीय ध्वज भी कहता है। ठीक है, तो अशोक चक्र की 24 तीलियां क्या संदेश देती हैं? समय की निरंतरता। अगले प्रश्न की ओर हम चलते हैं। अगला प्रश्न है, जो समय की कीमत समझते हैं, खाली स्थान उनकी कीमत समझता है। बिल्कुल, तो धन, दौलत, समय, संपत्ति यहां आ जाएगा। जो समय की कीमत समझते हैं, कमेंट सेक्शन में फटाफट लिखिए ए, बी, सी या डी। तो आपने इतने में लिख दिया होगा C is the right answer. So समय की कीमत समझते हैं, समय उनकी कीमत समझता है। मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, मैं बहुत प्राउड फील कर रही हूं कि मैं आप लोगों को शिक्षा दे रही हूं Magnet Brains के माध्यम से। प्यारे बच्चों, ये हमारी कक्षा सातवीं की पाठ्यपुस्तक किसलय के अंतिम पाठ का अंतिम प्रश्न, और इसी के साथ मैं आपसे लेती हूं विदा, इस आशा के साथ कि आपने सभी पाठों की हर एक वीडियो को ध्यानपूर्वक देखा होगा, उनके प्रश्न उत्तरों को बहुत अच्छे से सुना होगा, समझा होगा। साथ ही साथ जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न रहे होंगे उनको बहुत तार्किक बुद्धि के साथ उनमें सही या गलत का निर्णय लिया होगा। इसी बुद्धिमानी के साथ, इसी समझदारी के साथ, इसी प्यार और स्नेह के साथ आप बने रहिए मेरे साथ Magnet Brains पर। आशा करती हूं ईश्वर आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी करें और आप अपने लक्ष्य पर आगे बढ़ते हुए उद्देश्य की प्राप्ति करें। Bye, thank you so much, love you all.